नमस्कार दोस्तों, सुबह मॉर्निंग में जो एडिटोरियल की वीडियो अपलोड की गई थी ना, उसे यूट्यूब ने रिमूव कर दिया। सुबह एक इशू रेज किया गया था कि पिछले 11 दिनों में कोटा में तीन बच्चों के सुसाइड हो चुके हैं। दूर दराज के गाँव से, शहरों से, कस्बों से बच्चे आते हैं उम्मीदों का बोझ लेके। पेरेंट्स का, समाज का, रिश्तेदारों का जो उम्मीदों का बोझ है ना, बच्चों के सर पे बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। अब देखो, गाँव से कोई बच्चा आया जो अपने गाँव में तो श्रेष्ठ था, उसके सबसे बेस्ट मार्क्स आए, लेकिन कोटा में तो वो एक कॉमन एस्पायरेंट या फिर यूँ कहें अनकॉमन एस्पायरेंट बन के रह जाता है। फ्रैंकनेस नहीं होती, इतने बच्चों की क्लास होती है, टीचर से क्वेश्चन नहीं पूछ पाता, बच्चे पिछड़ जाते हैं। पिछड़ने के कारण होता क्या है, मार्क्स कम आते हैं लेकिन उम्मीदों का बोझ बढ़ता जाता है, तो इसकी वजह से सुसाइड हो जाता है। इसके लिए पूरा सिस्टम दोषी है, जो इकोसिस्टम हमने बनाया है, सरकार ने बनाया है, समाज ने बनाया है, कोचिंग वालों ने बनाया है, सब कुछ दोषी है। तो यूट्यूब ने बोला, ये इशू हमने डिस्कस किया था सुबह, यूट्यूब वालों ने बोला कि आप वीडियो नहीं शेयर कर सकते सुसाइड का। लेकिन अब यूट्यूब वालों को कौन समझाए कि वीडियो नहीं था, ये तो हमारा एजुकेशनल चीज़ है, स्लाइड के ऊपर हम डिस्कस करते हैं। खैर अपील फाइल की है, वो वीडियो शायद वापस आ जाए, लेकिन अब कल वापस दें, आज वापस दें, उससे अच्छा मैंने, मुझे लगा कि वो इशू हटा के या मतलब दूसरे ढंग से डिस्कस करके फिर से वीडियो पब्लिश कर देता हूं, ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। आप लोग इंतजार कर रहे हैं तो आपका टाइम बेहतर ढंग से यूटिलाइज हो जाए। खैर आप बताइएगा, ये जो सुसाइड का इशू है, सुबह वाली वीडियो में बहुत ज़्यादा बच्चों ने इस पे काफ़ी बढ़िया कमेंट किया था, कैसे सिस्टम को सुधार सकते हैं और आखिरकार ऐसा क्यों होता है कि एक बच्चे को सुसाइड करना पड़ता है। तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए आपकी क्या ओपिनियन है इस इशू के ऊपर। अगस्त 2023 है आज की डेट। इश्यूज काफ़ी हैं डिस्कस करने के लिए। सबसे पहले तो हम आर्टिकल डिस्कस करेंगे आज। इलेक्शन कमिश्नर की अपॉइंटमेंट से संबंधित सुप्रीम कोर्ट का एक इंपॉर्टेंट वर्डिक्ट आया था, बट उसे रिप्लेस करने के लिए सरकार ने पार्लियामेंट में जो बिल इंट्रोड्यूस किया है वो सही नहीं है। पूरा इशू एनालाइज करेंगे क्या है, हिंदू का ये इशू है। उसके बाद इंडियन एक्सप्रेस के दो आर्टिकल्स, एक तो फर्टिलाइजर से संबंधित बेसिक्स के साथ आर्टिकल डिस्कस करेंगे, और लास्ट में सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के द्वारा जो बहुत ज़्यादा छुट्टियां की जाती हैं इससे संबंधित इशू है। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आज के डिस्कशन का फर्स्ट जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल है वो इलेक्शन कमिश्नर्स की अपॉइंटमेंट से संबंधित है, और आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। बैकग्राउंड की बात पहले करते हैं। देखो 2019 के जब इलेक्शंस कंडक्ट हुए थे ना, तो उस समय इलेक्शन कमीशन की निष्पक्षता पर काफी सवाल उठे थे।
एक तो ये आरोप लगा था इलेक्शन कमीशन के ऊपर कि उन्होंने इलेक्शंस को इस प्रकार से शेड्यूल करवाया है कि रूलिंग पार्टी को फ़ायदा हुआ है। इलेक्शंस की अनाउंसमेंट में डिले हुआ ताकि रूलिंग पार्टी जो है वो और ज़्यादा प्रोजेक्ट्स का इनाग्रेशन कर सके। इवन इलेक्शन से पहले जो मॉडल कोड ऑफ़ कंडक्ट लागू होती है, निष्पक्ष ढंग से इलेक्शंस कंडक्ट करवाने के लिए, उस मॉडल कोड ऑफ़ कंडक्ट को भी पूरी निष्पक्षता के साथ इंप्लीमेंट नहीं किया गया। रूलिंग पार्टी को रियायत दी गई। काफ़ी सारे आर्टिकल्स उस समय छपे थे कि इलेक्शन कमीशन ऑटोनोमस होकर काम नहीं कर पाता क्योंकि इलेक्शन कमीशन में जो इलेक्शन कमिश्नर्स होते हैं ना, उनकी अपॉइंटमेंट कौन करता है? उनकी अपॉइंटमेंट की जाती है प्राइम मिनिस्टर और उनकी कैबिनेट रिकमेंड करती है और प्रेसिडेंट के द्वारा उनको अपॉइंट किया जाता है। अब देखो वो इलेक्शन कमिश्नर्स जिनको चूज़ किया गया है सरकार के द्वारा, वो देखो संभावना हो सकती है कि सरकार का एहसान उतारने की कोशिश करें, सरकार के पक्ष में काम करके। अगर देखो वो इंडिपेंडेंट होके भी काम करें तो भी मतलब जनता में ये भावना आ जाती है कि इलेक्शन कमीशन निष्पक्ष नहीं है, क्योंकि इनको सरकार ने चुना है, इसलिए सरकार के लिए काम करेंगे। एक फ़ेमस कहावत है कि जो पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव है ना, पब्लिक सर्वेंट है, उनमें ना ओनेस्टी, इंटीग्रिटी ना सिर्फ़ होनी चाहिए, बल्कि ना दिखनी भी चाहिए। जनता को लगना भी चाहिए कि ये ओनेस्ट हैं, ये इंटीग्रिटी वाले हैं। तभी जनता का जो ट्रस्ट है वो बना रहता है उस इंस्टीट्यूशन में, फॉर एग्जांपल इस केस में इलेक्शन कमीशन में। देखो, हमारे देश की डेमोक्रेसी को अगर हमें सक्सेसफुल बनाना है तो इलेक्टोरल प्रोसेस तो पूरी तरह से निष्पक्ष होनी चाहिए। एक सर्वे हुआ था गैलप वर्ल्ड पोल, इसमें देखो जनता से पूछा गया था कितनों को लगता है कि इलेक्शंस फेयर मैनर में हुए हैं। सिर्फ़ 50 परसेंट वोटर्स ने अपना भरोसा जताया इलेक्शंस की ऑनेस्टी में। यूएस में तो ये आंकड़ा सिर्फ़ 40 परसेंट है। यूएस में सिर्फ़ 40 परसेंट वोटर्स को लगता है कि elections fair and transparent manner में कंडक्ट हुए हैं। इसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है, देखो पास्ट में ना काफ़ी सारी जो कमेटीज आई इलेक्टोरल रिफॉर्म से संबंधित, उनमें से कुछ कमेटीज ने यह रिकमेंड किया है, अगर हमें इलेक्शन कमीशन की इंडिपेंडेंस और ऑटोनॉमी को बरकरार रखना है ना, तो जो इलेक्शन कमिश्नर्स की अपॉइंटमेंट होती है वो इंडिपेंडेंट ढंग से सिलेक्शन कमेटी के द्वारा की जाए, ना कि सरकार के द्वारा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर 1990 में दिनेश गोस्वामी कमेटी ने यह कहा और उससे पहले 1975 में जस्टिस तारकुंडे कमेटी ने भी यही रिकमेंड किया था कि इलेक्शन कमिश्नर्स की अपॉइंटमेंट इंडिपेंडेंट सिलेक्ट कमेटी के द्वारा की जाए। तो ये पूरा बैकग्राउंड मैंने आपको बता दिया कि पास्ट में क्या कुछ हुआ। अब देखो कुछ दिनों पहले ना एक फैसला आया था सुप्रीम कोर्ट की पाँच जजों की एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का।
सुप्रीम कोर्ट की पाँच जजों की बेंच ने यह कहा था कि इलेक्शन कमिश्नर कौन बनेगा, ये एक कोलिजियम के द्वारा डिसाइड किया जाएगा। उस कोलिजियम में कौन कौन होगा, ध्यान से सुनिएगा। उस कोलिजियम में प्रधानमंत्री होंगे, उस कोलिजियम में चीफ जस्टिस ऑफ़ इंडिया होंगे, उस कोलिजियम में लीडर ऑफ़ अपोजिशन होंगे लोकसभा में। तो ये तीन लोगों का एक पैनल डिसाइड करेगा कि कौन इलेक्शन कमिश्नर बनेगा। ये सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट में कहा था। सुप्रीम कोर्ट ने साथ में यही ये भी कहा कि देखो, ये जो चीज़ है ना जो हमने ऑर्डर दिया है, तब तक लागू रहेगा जब तक पार्लियामेंट इस मुद्दे पर कानून नहीं बना देती। देखो, वैसे सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट अच्छा था। क्यों? क्योंकि तीन लोग जब मिलकर काम करेंगे ना, प्रधानमंत्री, चीफ जस्टिस ऑफ़ इंडिया और लीडर ऑफ़ अपोजिशन, ज़ाहिर तौर पे अगर ये पैनल चूज़ करता इलेक्शन कमिश्नर्स के नाम तो फिर इसमें सरकार की इंटरफेरेंस कम से कम होती, क्योंकि पैनल में चीफ जस्टिस ऑफ़ इंडिया भी हैं, पैनल में लीडर ऑफ़ अपोजिशन भी हैं और सरकार की तरफ़ से सिर्फ़ प्राइम मिनिस्टर हैं। तो ये सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आया था। बट देखो, सरकार को ना सुप्रीम कोर्ट का ये जजमेंट पसंद नहीं आया। सरकार ने हाल ही में पार्लियामेंट में एक बिल प्रेजेंट किया, राज्यसभा में बिल प्रेजेंट किया गया है। सुप्रीम कोर्ट के इस ऑर्डर को रिप्लेस करने के लिए सरकार ने बिल प्रेजेंट किया है राज्यसभा में। बिल में जो प्रोविजंस हैं उनके बारे में मैं आपको बताता हूँ। सरकार का बिल ये कहता है, सिलेक्शन कमेटी में, सुप्रीम कोर्ट ने तो कहा था सिलेक्शन कमेटी में ये लोग होने चाहिए, सीजेआई प्लस में लीडर ऑफ़ अपोजिशन प्लस में प्राइम मिनिस्टर। लेकिन बिल जो प्रेजेंट किया गया है उसके अनुसार सिलेक्शन कमेटी में प्रधानमंत्री होने चाहिए, एक लीडर ऑफ़ अपोजिशन होने चाहिए लोकसभा में, लेकिन तीसरे नंबर पे सीजीआई के अलावा, चीफ जस्टिस ऑफ़ इंडिया के अलावा एक यूनियन मिनिस्टर होने चाहिए जिसको प्रधानमंत्री के द्वारा चूज़ किया गया है, जिसको प्रधानमंत्री के द्वारा नॉमिनेट किया गया है। तो फ़र्क आपको पता लग ही गया होगा। सरकार ने जो बिल प्रेजेंट किया है उसके अनुसार जो पैनल इलेक्शन कमिश्नर को चूज़ करेगा ना, उसमें सीजीआई के अलावा एक और यूनियन मिनिस्टर होने चाहिए। क्रिटिसिज्म ये है, अगर ये पैनल इलेक्शन कमिश्नर को चूज़ करेगा तो फिर फ़र्क ही क्या रहा। अब प्रधानमंत्री के जो कोलीग हैं कैबिनेट में, वो तो प्रधानमंत्री की बात ही मानेंगे, तो दो लोगों का वोट तो एक तरफ़ ही होगा। वो पहले जैसा सिस्टम ही हो गया कि सरकार जिसे चाहेगी वही इलेक्शन कमिश्नर बनेगा, तो इफेक्टिवली कोई चेंज नहीं होगा अगर ये बिल पास हो गया तो, क्योंकि सरकार के दो बंदे होंगे पैनल में और सरकार की बात ही मानी जाएगी। ये पैनल इंडिपेंडेंट होकर इलेक्शन कमिश्नर्स को नहीं चूज़ कर सकेगा। नेक्स्ट प्रोविज़न तो बिल में अच्छा है, सर्च कमेटी से संबंधित। सर्च कमेटी का काम यह होगा कि कुछ नाम सजेस्ट करना सिलेक्शन कमेटी को। सिलेक्शन कमेटी जिसमें तीन लोग हैं, PM plus leader of opposition plus में एक यूनियन मिनिस्टर। लेकिन देखो, इस पैनल को ना एक सिलेबस दिया जाएगा।
जैसे यूपीएससी ने हमें सिलेबस नहीं दिया, सी सेट में कुछ भी मुश्किल पूछ लिया, वैसा नहीं। इस सिलेक्शन कमेटी को पाँच नाम दिए जाएँगे सर्च कमेटी के द्वारा कि आप पाँच में से एक चूज कर लो जो आपको इलेक्शन कमिश्नर के पद पर अपॉइंट करना है। और इस सर्च कमेटी में कौन-कौन होगा जो नाम शॉर्टलिस्ट करेगा, मतलब पाँच नाम लेकर आएगा सिलेक्शन कमेटी के पास। इस सर्च कमेटी में देखो, एक तो कैबिनेट सेक्रेटरी होंगे, कैबिनेट सेक्रेटरी इस सर्च कमेटी के हेड होंगे। इसके अलावा दो और मेंबर होंगे जो सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट, ये जो पोस्ट होती है सेक्रेटरी वाली, इस पोस्ट या फिर इससे बड़े लेवल के अधिकारी होंगे, दो और मेंबर होंगे इस सर्च कमेटी में। टोटल तीन मेंबर होंगे और ये कमेटी हेड की जाएगी कैबिनेट सेक्रेटरी के द्वारा। सर्च कमेटी का काम कितना? यही कि पाँच नाम जो है शॉर्टलिस्ट करके देना सिलेक्शन कमेटी को, और पाँच में से एक चूज किया जाएगा सिलेक्शन कमेटी के द्वारा। Qualification of chief election commissioner and election commissioner से संबंधित है नेक्स्ट प्रोविजन बिल में। पहले ना इलेक्शन कमिश्नर की क्वालिफिकेशन के बारे में कुछ भी नहीं बोला गया था उन्नीस सौ इक्यानवे के एक्ट में, बट अब यह बोला गया है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर, ये सेक्रेटरी टू सेंट्रल गवर्नमेंट जो पोस्ट है ना, इससे नीचे की रैंक के अधिकारी नहीं हो सकते। इस रैंक से ऊपर के अधिकारी होंगे या फिर इक्विवेलेंट अधिकारी होंगे, वही इलेक्शन कमिश्नर बन सकते हैं, अदरवाइज नहीं। बाकी देखो कार्यकाल क्या होगा वो तो सेम है उन्नीस सौ इक्यानवे के एक्ट जैसा। कार्यकाल होगा छह साल या फिर 65 इयर्स एज, जो भी जल्दी अचीव हो जाए तो कार्यकाल खत्म हो जाएगा इलेक्शन कमिश्नर का। यही प्रोविजन पहले था, यही प्रोविजन सेम रखा गया है। लेकिन एक और चीज इंपॉर्टेंट है, रिमूवल एंड रेजिग्नेशन। देखो पहले क्या प्रोविजन था उन्नीस सौ इक्यानवे के एक्ट के अनुसार, सिर्फ ना चीफ इलेक्शन कमिश्नर को रिमूव किया जा सकता था एज ए सेम मेथड जिस जैसे सुप्रीम कोर्ट के किसी जज को रिमूव किया जा सकता था इंपीचमेंट की सहायता से मतलब। और बाकी इलेक्शन कमिश्नर के लिए यह प्रोविजन नहीं था। बट अब नए बिल में यह प्रोविजन किया गया है कि बाकी इलेक्शन कमिश्नर को भी सेम मैनर में हटाया जा सकता है, रिमूव किया जा सकता है, जैसे कि सुप्रीम कोर्ट के जज को किया जाता है। तो मतलब अब बराबरी लेकर आ गया है नया बिल चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर के बीच में। पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर को रिमूवल के मामले में स्पेशल ट्रीटमेंट थी, लेकिन अब इलेक्शन कमिश्नर को रिमूव करने का मेथड और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को रिमूव करने का मेथड सेम हो जाएगा। क्या होगा मेथड? जैसे सुप्रीम कोर्ट के जज को रिमूव किया जा सकता है वही मैनर में, उसी प्रकार से किसी इलेक्शन कमिश्नर को भी रिमूव किया जा सकता है। पहले प्रोविजन सिर्फ चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए था, अब सभी के लिए है, दूसरे इलेक्शन कमिश्नर के लिए भी यही प्रोविजन। देखो ये सारे प्रोविजंस तो हमने बिल के डिस्कस कर लिए। अब बिल का ना काफी क्रिटिसिज्म भी हो रहा है। बिल अच्छा क्यों है पहले वो मैं आपको बता देता हूं। बिल अच्छा देखो इस वजह से है कि क्वालिफिकेशन अब बता दी गई है चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर की क्या हो सकती है, और जो पहले डिस्पैरिटी थी चीफ इलेक्शन कमिश्नर के रिमूवल में और इलेक्शन कमिश्नर के रिमूवल में, वो ठीक की गई है।
इसके अलावा सर्च कमेटी का प्रोविजन भी अच्छा है, लेकिन क्रिटिसिज्म की बात करते हैं। देखो, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट को अंडरमाइन करने वाला है ये बिल। सुप्रीम कोर्ट एक प्रकार से इलेक्शन कमिश्नर्स की अपॉइंटमेंट को इंडिपेंडेंट बनाना चाहता था, लेकिन वो नहीं हो उसका, क्योंकि अब जो पैनल डिसाइड करेगा उस पैनल में दो मेंबर तो सरकार के ही होंगे। दूसरा देखो, ये देखो, सर्च कमेटी में बोला तो गया है सर्च कमेटी नाम ढूंढ के देगी सिलेक्शन कमेटी को, लेकिन सिलेक्शन कमेटी जो है कोई जरूरी नहीं कि सर्च कमेटी के द्वारा ढूंढे हुए नाम को ही चूज करे। मान लीजिए पांच नाम दे दिए सर्च कमेटी ने सिलेक्शन कमेटी को, तो सिलेक्शन कमेटी कोई जरूरी नहीं इन पांच में से ही एक को चूज करेगी, ये भी क्रिटिसिज्म है। बाहर के पर्सन को भी इलेक्शन कमिश्नर के तौर पे अपॉइंट किया जा सकता है सिलेक्शन कमेटी के द्वारा। जैसे यूपीएससी बाहर के क्वेश्चन पूछ लेती है ना, वैसे ही सिलेक्शन कमेटी भी बाहर के मेंबर को भी जगह दे सकती है। राइटर कहते हैं स्वीडन का ना एक इंडिपेंडेंट we dam institute है, इसने ना इंडिया को इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी कहा था, सवाल उठाए थे कि इंडिया में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है वो ऑटोनमस ढंग से काम नहीं करता। देखो वैसे भारत में जो इलेक्शन प्रोसेस है ना वो एक इंस्पायरेशन के तौर पे है बहुत सारे पुअर और लोअर मिडिल इनकम कंट्रीज जो हैं, मिडिल इनकम कंट्रीज हैं, उनके लिए इंडिया में डेमोक्रेसी किस प्रकार से सर्वाइव की है वो एक इंस्पायरेशन है। तो हमारे देश में इलेक्शन कमीशन की निष्पक्षता पर किसी प्रकार से कोई सवाल नहीं उठना चाहिए, ये डेमोक्रेसी को मजबूत रखने के लिए बहुत ज़रूरी है और ये जो बिल है, बिल में सुधार होने चाहिए, ऐसा राइटर सजेस्ट करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल फर्टिलाइजर से संबंधित है और आप जीएस पेपर थ्री में एग्रीकल्चर टॉपिक से इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। बेसिक्स की बात हम पहले करते हैं। देखो फर्टिलाइजर सिंपल भाषा में बोले तो वो ऑर्गेनिक या फिर इनऑर्गेनिक सब्सटेंस होता है जो प्लांट को ग्रो करने में मदद करता है, प्लांट को बड़ा होने में मदद करता है। मदद कैसे करता है? एक या फिर एक से अधिक न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करके। फर्टिलाइजर देखो आर्टिफिशियल भी हो सकता है और नेचुरल भी हो सकता है। जैसे देखो मैन्योर यानी खाद जो है वो नेचुरल फर्टिलाइजर है और यूरिया क्या है? यूरिया आर्टिफिशियल फर्टिलाइजर है। मेनली देखो ये फर्टिलाइजर्स जो होते हैं छह मैक्रोन्यूट्रिएंट्स और आठ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स प्लांट को प्रोवाइड करते हैं ताकि प्लांट्स की जो ग्रोथ है वो अच्छी हो सके। प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स कौन कौन से? Nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium, sulphur. और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स कौन से? मैक्रोन्यूट्रिएंट्स को देखो वैसे प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स भी कहा जाता है और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स को सेकेंडरी न्यूट्रिएंट्स भी कहा जाता है। माइक्रोन्यूट्रिएंट्स कौन कौन से? Boron, chlorine, copper, iron, zinc, ये सब। इनमें से देखो सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स है ना वो है N P K, N for nitrogen, P for phosphorus और के फॉर पोटेशियम। क्या क्या काम है इनके? एन तो देखो प्लांट की कलर के लिए, हरा रंग के लिए और प्लांट के ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। नेक्स्ट फॉस्फोरस सहायता करता है अच्छे फ्रूट्स और फूल प्रोवाइड करने में प्लांट में। पोटेशियम स्ट्रॉन्ग रूट्स के लिए जड़ों को स्ट्रॉन्ग करता है। लेकिन देखो, इनका इस्तेमाल एक निश्चित प्रोपोर्शन में होना चाहिए, तभी सॉइल को फ़ायदा होता है। ऐसा नहीं कि तीनों में से एक का इस्तेमाल तो जम के किया और बाकी दोनों का इस्तेमाल किया ही नहीं। तो रेशो आपस में होनी चाहिए इनकी four is to two is to one. अगर नाइट्रोजन फोर यूनिट है तो फॉस्फोरस दो यूनिट होनी चाहिए और पोटेशियम एक यूनिट होनी चाहिए। इस प्रकार से इस्तेमाल हो सोइल में तब इफेक्टिवनेस बढ़ती है। अब देखो एक और चीज है, नाइट्रोजन यूज एफिशिएंसी। एग्जांपल देके समझाता हूँ। नाइट्रोजन यूज एफिशिएंसी, मान लीजिए एक किसान ने ना, महेश किसान है, महेश ने ना यूरिया यूज किया अपने खेत में ताकि जो फसल है उसको नाइट्रोजन प्रोवाइड किया जा सके। लेकिन देखो जो यूरिया इस्तेमाल किया गया है ना उसमें 100 यूनिट नाइट्रोजन है, लेकिन यूरिया इस्तेमाल किया गया जो फसल है उसको मिला सिर्फ 35 यूनिट नाइट्रोजन, बाकी 65 यूनिट जो नाइट्रोजन था यूरिया के अंदर उसका लॉस हो गया, वो प्लांट तक पहुँच ही नहीं पाया। तो नाइट्रोजन यूज एफिशिएंसी कितनी हुई? 100 में से सिर्फ 35 यूनिट नाइट्रोजन ही तो पहुँचा प्लांट्स तक, तो नाइट्रोजन यूज एफिशिएंसी हुई 35% सिर्फ और सिर्फ। अब देखो किसान ने तो यूरिया दिया ये सोच के कि नाइट्रोजन मिलेगा फसल को, लेकिन उसमें से मिला सिर्फ 35% फसल को। तो जो फायदा किसान ने सोचा था, जो फायदा महेश ने सोचा था, वो नहीं हुआ। तो महेश क्या करेगा? महेश और ज्यादा यूरिया इस्तेमाल करेगा। महेश को लगेगा कि यार नाइट्रोजन तो पहुँची नहीं, एक पैकेट और खरीद के लाता हूँ, तो वो एक पैकेट और खरीद के लाएगा और यूज करेगा। सरकार देखो यूरिया पे सब्सिडी ज्यादा देती है, इसलिए भी किसान जो है वो यूरिया ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो क्वेश्चन उठता है इसका सॉल्यूशन क्या है, क्या करें कि महेश ज्यादा यूरिया का इस्तेमाल ना करें, यानी किसान ज्यादा यूरिया का इस्तेमाल ना करें। तो इसके लिए ना प्रधानमंत्री मोदी ने यूरिया गोल्ड फर्टिलाइजर लॉन्च किया। प्रधानमंत्री मोदी ना महेश को बोलते हैं कि महेश भैया आप ना यूरिया का सीधा इस्तेमाल मत कीजिए, यूरिया के साथ ना सल्फर ऐड कर दीजिए, यूरिया में सल्फर की फोर्टिफिकेशन कर दीजिए, जिसका नाम होगा, दोनों को जब मिलाया जाएगा यूरिया प्लस सल्फर, इसका नाम होगा यूरिया गोल्ड फर्टिलाइजर। महेश बोलते हैं मोदी जी को कि इसका फायदा क्या होगा, क्यों ऐड करूँ मैं यूरिया में सल्फर? तो प्रधानमंत्री मोदी बोलते हैं यूरिया गोल्ड से ना नाइट्रोजन यूज एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। कैसे बढ़ जाएगी? क्योंकि देखो यूरिया के साथ में जब सल्फर ऐड करेंगे ना तो सल्फर की वजह से यूरिया नाइट्रोजन को ना धीरे धीरे रिलीज करेगा, एकदम से रिलीज नहीं करेगा। धीरे धीरे रिलीज करेगा तो प्लांट्स को ना ज्यादा नाइट्रोजन मिलेगी। पहले 100 में से सिर्फ 35 यूनिट नाइट्रोजन प्लांट्स तक पहुँच पाती थी, लेकिन बाकी तो या तो एटमॉस्फेयर में उड़ जाती थी या फिर ज़मीन के नीचे लीचिंग हो जाती थी और नाइट्रोजन, नाइट्रेट्स में तब्दील हो जाती थी। बट अब ज़्यादा नाइट्रोजन, नंबर तो नहीं बताया गया, लेकिन अब ज़्यादा नाइट्रोजन प्लांट्स को मिलेगी, यानी नाइट्रोजन का ज़्यादा अच्छे से इस्तेमाल होगा यूरिया प्लस सल्फर से, यानी यूरिया गोल्ड फर्टिलाइजर से। अब देखो, ज़्यादा नाइट्रोजन मान लीजिए प्लांट्स तक पहुंचेगी तो जाहिर तौर पे किसानों को कम यूरिया का इस्तेमाल करना पड़ेगा, पौधा जो है ज़्यादा लंबे समय तक हरा रहेगा। आमतौर पे नॉर्थ इंडिया में होता क्या है, जैसे ही फसल का पौधा पीला पड़ने लगता है ना, येलो कलर आने लगता है, उसी समय किसान यूरिया का इस्तेमाल करने लगते हैं। बट अब चूंकि ज़्यादा जल्दी पीला रंग आएगा ही नहीं पौधे को, तो यूरिया का इस्तेमाल कम होगा। पहले अगर तीन पैकेट यूरिया का इस्तेमाल होता था, यूरिया गोल्ड फर्टिलाइजर से सिर्फ दो पैकेट यूरिया का इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये सारी बातें सुन के महेश बोलेगा प्रधानमंत्री मोदी को, मोदी जी ये सारी बातें तो ठीक हैं, लेकिन मैं जो यूरिया के अंदर सल्फर ऐड कर रहा हूं उसके भी तो पैसे लगेंगे ना, सल्फर मैं खामखा का ऐड कर रहा हूं। प्रधानमंत्री मोदी बोलते हैं महेश को, नहीं महेश भाई, सल्फर का इस्तेमाल वैसे भी आपको करना ही था, सल्फर सोइल के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है, ऑयल सीड्स और पल्सेस के लिए सल्फर बहुत ज़्यादा जरूरी है। सल्फर से प्लांट की ग्रोथ सुनिश्चित होती है, पैदावार बढ़ती है। मतलब कि ओवरऑल यूरिया गोल्ड फर्टिलाइजर इस्तेमाल करने से आपकी फसल की पैदावार और ज़्यादा बढ़ेगी। अभी मैं आपको आंकड़े भी बताता हूं। और एक और चीज़ बोलते हैं प्रधानमंत्री मोदी महेश को कि यूरिया गोल्ड में ना सैंतीस परसेंट नाइट्रोजन है और सत्रह परसेंट सल्फर है। अगर प्री में क्वेश्चन पूछ लिया जाए यूरिया गोल्ड फर्टिलाइजर है क्या और इसमें नाइट्रोजन और सल्फर की मात्रा कितनी है, तो आप बता सकते हो सैंतीस परसेंट नाइट्रोजन, सत्रह परसेंट सल्फर। इसके बाद राइटर बोलते हैं, देखो ये रेवोल्यूशनरी सॉल्यूशन है, क्योंकि हमारे देश में ना जितने फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल होता है ना, उसमें से 46 परसेंट तो यूरिया का ही इस्तेमाल होता है। यूरिया कंजम्पशन के मामले में देश दूसरे नंबर पे है चाइना के बाद में। बट एक बड़ा परसेंटेज ऐसा है जो हम यूरिया डायरेक्टली इंपोर्ट करते हैं दूसरे देशों से। इवन जो हमारे देश में भी हम यूरिया प्रोड्यूस करते हैं ना, वो नेचुरल गैस का इस्तेमाल करके करते हैं, और आपको पता है नेचुरल गैस भी तो हम इंपोर्ट ही करते हैं ना। तो मतलब यूरिया के लिए हम दूसरे देशों के ऊपर डिपेंडेंट हैं, इंपोर्ट पर डिपेंडेंट है, और यूरिया का यूज भी बढ़ता जा रहा है। इसके बाद राइटर जो बोलते हैं वो आप ध्यान से सुनिएगा। राइटर कहते हैं, देखो यूरिया का तो ना मैंने सिर्फ एक एग्जाम्पल दिया, यूरिया का तो मैंने सिर्फ एक एग्जाम्पल दिया। मेन पॉइंट ये है जिन फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल जिन फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल किसान ज़्यादा करते हैं ना, फॉर एग्जांपल यूरिया हो गया, डीएपी हो गया, डीएपी मतलब di ammonium phosphate, di ammonium phosphate. इन बड़े फर्टिलाइजर प्रोडक्ट्स के साथ ना आप कोटिंग करो, कोटिंग मान लीजिए, फोर्टिफिकेशन मान लीजिए, या फिर सिंपली देसी भाषा में बोलना है तो यूँ कह दो कि मिक्स करो। इन फर्टिलाइजर प्रोडक्ट्स के साथ मिक्स करो सेकेंडरी न्यूट्रिएंट्स को या फिर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स को, मतलब छोटे-छोटे जो और न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं ना प्लांट्स को, उनको मिक्स कर दो बड़े फर्टिलाइजर प्रोडक्ट्स के साथ में। जैसे कि देखो micro nutrients for example zinc, boron, manganese, iron, copper, nickel, ये सब इनको मिक्स कर दो यूरिया के साथ में या फिर डीएपी के साथ में, डायअमोनियम फॉस्फेट के साथ में, या फिर सेकेंडरी न्यूट्रिएंट्स के साथ मिक्स कर दो यार, जैसे सल्फर, कैल्शियम या फिर मैग्नीशियम। ये है मेन चीज। मैं फिर से बोलता हूं ताकि कंसेप्ट क्लियर हो जाए। ये जो बड़े फर्टिलाइजर के प्रोडक्ट है ना, यूरिया या फिर डीएपी, डायअमोनियम फॉस्फेट, इनके साथ आप छोटे-छोटे न्यूट्रिएंट्स को मिक्स कर दो। इससे फायदा क्या होगा? फायदा ये होगा, एक तो मेन न्यूट्रिएंट्स की एफिशिएंसी बढ़ जाएगी, जैसे नाइट्रोजन यूज एफिशिएंसी का हमने एग्जांपल डिस्कस किया। डायअमोनियम फॉस्फेट के साथ आप छोटे न्यूट्रिएंट को ऐड कर रहे हो तो फॉस्फोरस यूज की एफिशिएंसी बढ़ जाएगी, एक तो ये फायदा होता है। दूसरा देखो, इसी बहाने छोटे-छोटे जो न्यूट्रिएंट्स हैं ना वो भी मिल जाते हैं प्लांट्स को। जैसे यूरिया वाले केस में हमने डिस्कस किया, सल्फर मिल गया, छोटा न्यूट्रिएंट है लेकिन उसकी भी जरूरत है सोइल को, वो मिल गया, तो दोनों फायदे हो जाते हैं। मेन जो न्यूट्रिएंट हम दे रहे हैं, जैसे यूरिया में नाइट्रोजन दे रहे हैं, उसकी, उसके यूज की एफिशिएंसी बढ़ जाती है और इसी बहाने छोटा न्यूट्रिएंट जो है वो भी प्लांट तक पहुंच पाता है। आप यहां पे पढ़ भी सकते हो जो पॉइंट मैंने आपको बोला। इसके बाद राइटर एक और एग्जांपल देते हैं, यारा इंटरनेशनल। सिंपल यारा है, यारा ओ यारा नहीं है। यारा इंटरनेशनल नॉर्वे की एक कंपनी है। इन्होंने ना एक प्रोडक्ट बनाया जिंक प्रोकोट। क्या है ये जिंक प्रोकोट? देखो आमतौर पे ना जब पैडी की खेती होती है ना तो किसान क्या करते हैं, यूरिया के साथ में ऐड करते हैं जिंक सल्फेट को। बट जिंक सल्फेट ना एक पाउडर वाला प्रोडक्ट है, पाउडर है, जैसे ही ऐड करते हैं ना बहुत सारा पाउडर तो हवा में उड़ जाता है, तो अच्छे से ऐड नहीं हो पाता यूरिया के साथ जिंक सल्फेट। जबकि यारा इंटरनेशनल ने जो ये प्रोडक्ट बनाया है ना जिंक प्रोकोट, ये ना एक तेल है, ऑयल है, ये यूरिया के साथ ना अच्छे से मिक्स हो जाता है।
यूरिया के साथ पूरा यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। तो इससे भी एक तो जिंक मिल जाता है आसानी से पौधे को, और दूसरा इसके साथ साथ नाइट्रोजन यूज एफिशिएंसी भी इंक्रीज हो जाती है। बट दिक्कत वाली बात पता है क्या है? दिक्कत वाली बात यह है कि सरकार ने ना यूरिया का दाम फिक्स किया हुआ है, कंपनीज को सब्सिडी मिलती है, तो ना कंपनीज के पास में ना कोई मोटिवेशन नहीं है, इंसेंटिव नहीं है इस प्रकार के जो प्रोडक्ट हैं वो बना के, मतलब कंपनी खुद ही यूरिया प्लस में जिंक मिला के फैक्ट्री लेवल पे ही जिंक मिला के किसानों को बेच दे, ऐसा कोई मोटिवेशन नहीं है, इंसेंटिव नहीं है कंपनीज के पास में। अगर सरकार जो हाईएस्ट प्राइस है, जैसे प्राइस वगैरह फिक्स कर रखा है, उसे थोड़ा सा ओपन कर दे या फिर इंक्रीज कर दे, तो ना कंपनीज को थोड़ा मोटिवेशन मिले, इंसेंटिव मिले। बट अभी उनके पास कोई इंसेंटिव ही नहीं है कि जिसको किसान खेत में मिलाते हैं आपस में, उसको वही फैक्ट्री लेवल पे मिला के दे दे किसानों को, और अच्छे से मिला के दे दे यूनिफॉर्मली, ताकि किसानों को उसका फायदा हो। बड़े जो फर्टिलाइजर के प्रोडक्ट हैं यूरिया, डीएपी, उसके साथ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स को कंपनीज खुद ही मिला के दे दें, ऐसा कुछ उनके पास इंसेंटिव नहीं है। तो सरकार जो है इंसेंटिव का प्रोविजन करे। पॉइंट समझ गए ना? फैक्ट्री लेवल पे कोटिंग होनी चाहिए ताकि किसानों को खेतों में दोनों को आपस में मिक्स ना करना पड़े। और सरकार इसके लिए क्या कर सकती है? एमआरपी को फ्री कर सकती है, एमआरपी फिक्स ना करें। ये क्वेश्चन है जो आपको अटेम्प्ट करना है लास्ट में। Discuss the significance of urea fortification with micronutrients. Urea के साथ में माइक्रोन्यूट्रिएंट्स या फिर सेकेंडरी न्यूट्रिएंट्स को ऐड करते हैं तो इसकी क्या सिग्निफिकेंस है और कैसे ये इंडियन एग्रीकल्चर में सोइल की डेफिशिएंसी को एड्रेस करता है। और लास्ट में आपको चैलेंजेस भी एनालाइज करने हैं, चैलेंजेस क्या हैं। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस के द्वारा बहुत ज़्यादा छुट्टियां की जाती हैं, इससे केसेस की पेंडेंसी बढ़ती जा रही है, इस इशू से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड में फंक्शनिंग ऑफ जुडिशरी नाम का जो टॉपिक है वहां से इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, हाल ही में parliamentary standing committee on personnel public grievance law and justice ने यह बोला कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के द्वारा, खास करके हाई कोर्ट के द्वारा इतनी ज़्यादा छुट्टियां की जाती हैं समर में, जिससे लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। पहले तो देखो दस हफ्तों की छुट्टियां की जाती थी, दस हफ्तों की लगातार समर वेकेशन, इसके अलावा विंटर वेकेशन भी। लेकिन देखो 2013 के बाद से सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के द्वारा सात हफ्तों की छुट्टियां की जाती हैं एक साथ। अब देखो लगातार 42 दिनों तक मान लीजिए हाई कोर्ट ने काम ही नहीं किया, अब कोई इंपॉर्टेंट केस आ गया, बहुत इंपॉर्टेंट केस होता है किसी पर्सन के लिए, वो हाई कोर्ट में अपील ही नहीं फाइल कर सकता।
और इसके अलावा पाँच करोड़ केसेस मिला के लोअर कोर्ट्स में, हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में सभी जगह मिला के पाँच करोड़ केसेस पेंडिंग है, लेकिन फिर भी इतनी इतनी ज़्यादा छुट्टियाँ की जाना हाई कोर्ट के द्वारा कहाँ तक उचित है? तो यही कहा पार्लियामेंट्री पैनल ने, ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर जजेस को छुट्टियाँ करनी है तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि सारे जज एक ही समय छुट्टियों पर चले गए, बयालीस दिनों तक हाई कोर्ट ने फ़ंक्शन ही नहीं किया। भाई आप एक एक दो दो करके चले जाओ ना। दो जज एक टाइम पे चले गए, वो छुट्टियों से वापस आ गए, फिर दो जज और चले गए। ऐसा बारी बारी से छुट्टियाँ कर लो आप, एक साथ छुट्टियों पे क्यों जाते हो? ऐसा पार्लियामेंट्री पैनल ने बोला है। अब देखो, यहाँ पे ना राइटर दो तीन पॉइंट रेज करते हैं। एक तो देखो 2009 में भी लॉ कमीशन ने अपनी 230वीं रिपोर्ट में, जिसका नाम था रिफॉर्म्स इन जुडिशरी, इसमें सजेशन दिया था कि वैकेशन, कोर्ट के वैकेशन का जो टाइम है वो 10-15 दिन कम कर दिया जाए जुडिशरी के हर एक लेवल पे, मतलब लोअर कोर्ट पे, हाई कोर्ट पे, सुप्रीम कोर्ट में। इसके बाद 2000 में अटल बिहारी वाजपेयी गवर्नमेंट ने एक कमेटी गठित की थी, committee on reforms of criminal justice system. उस समय फॉर्मर जज V S Malipath, former chief justice of Karnataka and Kerala high court थे, इनकी अध्यक्षता में वाजपेयी गवर्नमेंट ने यह कमेटी गठित की थी और उस कमेटी ने भी अपनी रिपोर्ट में यही कहा कि कोर्ट की छुट्टियों का जो टाइम है उसे 21 दिन कम कर दिया जाए, क्योंकि केसेस की जो पेंडेंसी है वो बढ़ती जा रही है। हमारे देश में सुप्रीम कोर्ट पूरे साल में एवरेज के तौर पे कितना काम करती है? 193 वर्किंग डेज हैं सुप्रीम कोर्ट के एक साल में। हाई कोर्ट के वर्किंग डेज हैं 210 डेज, 210 दिन 365 में से, और ट्रायल कोर्ट्स के वर्किंग डेज हैं एक साल में 245 दिन। वैसे तो देखो दूसरे देशों को देखें, वहाँ पे जो उनकी सुप्रीम कोर्ट है यानी एपेक्स कोर्ट है, और भी कम दिनों के लिए काम करती है। जैसे ऑस्ट्रेलिया में सिर्फ 97 डेज के लिए काम करती है सुप्रीम कोर्ट एक साल में। यूनाइटेड किंगडम की जो सुप्रीम कोर्ट है वो 189 डेज के लिए बैठती है। सिंगापुर की जो सुप्रीम कोर्ट है वो 144, 145 डेज के लिए, और यूएस की सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट तो एक साल में 79 डेज के लिए बैठती है। बट देखो दूसरे देशों से कंपेयर इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि हमारे देश में सुप्रीम कोर्ट के पास में पावर्स ज़्यादा हैं, आपको पता ही है। ना सिर्फ संविधान संबंधित मामलों पर उनको अपना फैसला देना पड़ता होता है, बल्कि अपील भी, फाइनल अपील जो जाती है वो भी सुप्रीम कोर्ट के पास जाती है। इंटीग्रेटेड जुडिशियल सिस्टम है हमारे देश में, तो हमारे देश में सुप्रीम कोर्ट के पास में पावर्स ज़्यादा हैं। अब एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ये आता है, मान लीजिए कोर्ट छुट्टियों पर है, कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मामला आ जाता है तो क्या होगा? तो राइटर कहते हैं देखो कुछ जज तो अवेलेबल होते हैं, रेगुलर सुनवाई नहीं करते, लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मामला आ गया जैसे एविक्शन से संबंधित, बेल से संबंधित, तो वो कुछ जज जो अवेलेबल होते हैं वो मामले को सुन लेते हैं। रेगुलर जो हियरिंग होती है ना वो नहीं होती, इंपॉर्टेंट मामले जो बहुत ज़्यादा हैं उनकी सुनवाई हो जाती है।
इससे पहले जो फॉर्मर लॉ मिनिस्टर थे किरण रिजिजू, उन्होंने भी इस सिस्टम को क्रिटिसाइज किया था कि इतनी इतनी छुट्टियाँ आप मत मारिए। और उन्होंने तो ये भी कह दिया था कि नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन अगर आया होता, ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट पार्लियामेंट के द्वारा पास किया गया था, बट सुप्रीम कोर्ट ने इसे नलीफाई कर दिया था, स्ट्राइक डाउन कर दिया था। तो किरण रिजिजू ने बोला ये आया होता तो शायद सिस्टम में सुधार आ गए होते। एक प्रकार से जुडिशरी को क्रिटिसाइज करने के लिए उन्होंने ये बोला था। तो ये पूरा आर्टिकल है, इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं, एथिक्स में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद आज की एथिकल टर्म है कॉन्फिडेंशियलिटी। वैसे तो देखो ये सिंपल टर्म है, लेकिन एथिक्स के कंटेक्स्ट में देखिए, एग्जाम्पल के साथ बताता हूं, आपको समझ में आ ही जाएगा। देखो जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं ना, उनको बहुत सारे फैसले लेने होते हैं जिससे बहुत कुछ उथल-पुथल होता है। मान लीजिए अब ब्यूरोक्रेट्स को कुछ ऐसा फैसला लेना है जिससे रिलायंस कंपनी को बहुत ज़्यादा फायदा होगा, अंबानी को काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा। इन्होंने डिसाइड कर लिया है कि ये फैसला हमें लेना है और अनाउंस करना है एक निश्चित डेट को, फॉर एग्जांपल 20 अगस्त को। तो देखो जैसे ही ये फैसला पब्लिक में अनाउंस किया जाएगा ना, रिलायंस की कंपनीज का जो प्राइस है शेयर मार्केट में बढ़ जाएगा। तो ये ब्यूरोक्रेट्स की ड्यूटी बनती है कि उनके पास जो इंफॉर्मेशन है जो उन्हें डिस्क्लोज करनी है पब्लिक तक 20 अगस्त को, तो ये इंफॉर्मेशन वो इससे पहले किसी, किसी को पता नहीं लगने देंगे, इसे कॉन्फिडेंशियल रखेंगे। समझ गए? एक और एग्जांपल देता हूं, जैसे डॉक्टर का एग्जांपल लीजिए। मरीज डॉक्टर के पास जाता है तो सारी ट्रू इंफॉर्मेशन देता है। तो ये डॉक्टर की ड्यूटी बनती है कि मरीज के सारी जो इंफॉर्मेशन है ना वो अपने तक सीमित रखा जाए। ऐसा नहीं कि उसे पब्लिकली डिस्क्लोज कर दिया जाए या फिर अपने दोस्तों को बता दिया जाए, नहीं। डॉक्टर की जिम्मेदारी होती है कि पेशेंट्स की इंफॉर्मेशन को कॉन्फिडेंशियल रखना। समझ गए? तो ये कॉन्फिडेंशियलिटी क्या है? ये प्रैक्टिस है कि इंफॉर्मेशन को क्लासिफाइड रखा जाएगा, जो सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है उसको नॉन ऑथराइज्ड इंडिविजुअल्स तक नहीं पहुंचने दिया जाएगा। कॉन्फिडेंशियलिटी की जरूरत है देखो ना सिर्फ पब्लिक ऑफिसेज में बल्कि प्राइवेट ऑफिसेज में भी। और वैसे भी अब तो सरकार डेटा को प्रोटेक्ट करने के लिए बिल भी लेकर आई है। अब समरी भी देख लीजिए आप, 12 अगस्त 2023 को हमने जो एडिटोरियल डिस्कशन की थी, क्रिमिनल लॉज में बदलाव करने के लिए सरकार ने बिल प्रेजेंट किया है। IPC, CrPC, Indian evidence act, इन सबको बदलाव करने के लिए सरकार ने 3 बिल्स प्रेजेंट किए हैं। अब देखो एक चीज मैं आपको बताता हूं, इस पर ना बहुत सारे आर्टिकल्स पब्लिश होंगे बिलों पर चर्चा करने के लिए। 3 बिल्स जो आए हैं इन पर डिस्कशन करने के लिए आपको ना पीएचडी नहीं करनी है कि क्या-क्या बदलाव होंगे, कैसे होंगे, क्योंकि सिलेक्ट कमेटी के पास में भेजा है, पार्लियामेंट्री कमेटी के पास सरकार ने बिल्स को भेजा है और बहुत मतलब प्रोसेस चलेगा अभी बिल्स में बदलाव का। तो ऐसा नहीं कि आप इस पे 20-25 आर्टिकल्स पढ़ लो, क्योंकि फाइनल जो एक्ट बनेंगे ना वो जरूरी है हमारे लिए। बिल्स पे जो आर्टिकल्स आएंगे दिन रात कमेंट्री होगी बहुत ज़्यादा, दिन रात न्यूज़ आएगी, सब पे आपको ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। क्रिमिनल जस्टिस बिल्स में बदलाव की क्यों आवश्यकता पड़ी? एक तो देखो ब्रिटिश ईरा के बिल्स थे, आउटडेट हो गए थे, इसलिए नए बिल्स की आवश्यकता थी। टेक्नोलॉजी नई आ चुकी है, नए इश्यूज आ चुके हैं, तो उन सब इश्यूज को देखते हुए ये बिल्स लाए गए हैं। ये बिल्स सिटीजन्स को एम्पावर करते हैं, जैसे सिटीजन सिटीजन जैसे प्रोविजंस को हटा के, और कंटेम्प्रेरी इश्यूज जैसे मॉब लिंचिंग वगैरह, chain snatching, law enforcement agencies की अकाउंटेबिलिटी को इंक्रीज करते हैं ये बिल, और प्रोसीजर को मॉडर्नाइज किया गया है, जैसे विक्टिम्स की वीडियो रिकॉर्डिंग करना जरूरी है ताकि इन्वेस्टिगेशन में आसानी हो। फेयर ट्रायल को प्रमोट किया गया है, कन्विक्शन रेट को इंक्रीज किया जाएगा, 90% तक लाया जाएगा। ये आर्गुमेंट्स दिए जाते हैं नए बिल्स को लाने के लिए। स्पेसिफिक प्रोविजंस भी बताए गए हैं, लेकिन बिल के स्पेसिफिक प्रोविजंस को अभी आपको याद करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि इसमें बदलाव होंगे, तो बिल के प्रोविजंस को याद करके कोई फायदा नहीं है। फिर एक rural development and multi dimensional poverty index वाला आर्टिकल हमने डिस्कस किया था कि पॉवर्टी कम हुई है, नीति आयोग का डेटा बोलता है, पॉजिटिव चेंजेस भी देखने को मिले हैं रूरल एरियाज में, जैसे पक्का घर ज़्यादा देखने को मिल रहा है, सेलफोन का यूजेज बढ़ा है, स्मार्ट डिवाइसेस का ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है, मोटर बाइक्स ज़्यादा दिखती हैं रूरल एरियाज में, ब्रांडेड कंज्यूमर गुड्स आसानी से अवेलेबल हैं, गर्ल्स एजुकेशन बढ़ी है, डीजे का इस्तेमाल होता है, पहले बहुत कम होता था। ये स्कीम्स है जिन्होंने अच्छा रोल प्ले किया है, जैसे स्वच्छ भारत मिशन, जल जीवन मिशन, पोषण अभियान। लेकिन कुछ कंसर्न्स हैं लाइफस्टाइल से संबंधित। रूरल एरिया से अर्बन एरियाज में माइग्रेशन हो रहा है, तो लेबर की कमी पड़ रही है रूरल एरियाज में, इस वजह से बहुत से किसान खेती छोड़ रहे हैं या अपनी ज़मीन को लीज पे दे रहे हैं। लीज पे दे रहे हैं तो फिर वो रख रखाव नहीं हो पाता ज़मीन का। हार्मफुल सब्सटेंसेस का एडिक्शन बढ़ा है, डिजिटल एडिक्शन बढ़ा है, मतलब मोबाइल फ़ोन का ज़्यादा इस्तेमाल होता है। हाइजीन और सैनिटेशन में ना इंडिविजुअल लेवल पे तो फ़ायदा हुआ है, घरों में टॉयलेट्स हैं, बट गांव के लेवल पे वेस्ट का मैनेजमेंट ठीक से नहीं हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस की थी कि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ इंक्रीज की जाए, टोबैको प्रोडक्ट्स और लीकर को कंट्रोल किया जाए, अवेयरनेस ज़्यादा फैलाई जाए, इंटरनेट का इस्तेमाल कैसे करना है। इनफॉर्मल इकोनॉमी से संबंधित आर्टिकल हमने डिस्कस किया था कि नो जो इनफॉर्मल वर्कर्स हैं उन तक सोशल सिक्योरिटी और बाकी बेनिफिट्स नहीं पहुंच पाते, तो उनको फॉर्मल इकोनॉमी में लेकर आना है ताकि उनको बेनिफिट्स हो। कोविड का एग्जाम्पल हमने डिस्कस किया था। चैलेंजेस क्या क्या हैं? चैलेंजेस देखो बहुत सारे हैं, बहुत से फर्म्स ऐसी हैं जो आना नहीं चाहती फॉर्मल सेक्टर में, उन्हें लगता है कि कॉम्प्लायंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, उन्हें नुकसान होगा। कई बार देखा जाता है कि फॉर्मल सेक्टर की कंपनीज भी अपना काम ठेके पे दे देती हैं, उन्हें लगता है कि ठेके पे काम करवाएंगे तो ज़्यादा आसानी होती है, अदरवाइज तो सरकार की इतनी सारी जो कंप्लायंस है उसे करना पड़ता है। तो पॉइंट्स यही थे कि सरकार कंप्लायंस को ईजी बनाए ताकि एक इंसेंटिव क्रिएट करे कि ज़्यादा कंपनी, ज़्यादा फर्म्स जो हैं वो आए फॉर्मल सेक्टर में, फॉर्मल सेक्टर का लाभ उठाएं, ऐसा इंसेंटिव सरकार को देना चाहिए। तो ये सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस किए थे। ये थी हमारी आज की डिस्कशन। फिलहाल इस डिस्कशन में इतना ही। Thank you, thank you very much for discussion.